नमस्कार विद्यार्थियों, मैं लोकेश कुमार मीणा, सहायक आचार्य राजनीति विज्ञान, राजकीय महाविद्यालय सागवाड़ा से। प्रिय विद्यार्थियों, आज के इस ई लेक्चर में हम शक्ति और सत्ता के से जुड़ी हुई एक और अवधारणा है औचित्यपूर्णता या वैधता, उसके बारे में जानेंगे, क्योंकि शक्ति, सत्ता और वैधता तीनों आपस में जुड़ी हुई है। तो शक्ति के बारे में हमने इससे पहले की ई लेक्चर में जाना, सत्ता के बारे में भी। आज अब इस वीडियो में हम औचित्यपूर्णता या वैधता के बारे में देखेंगे। औचित्यपूर्णता या वैधता, यह जो शब्द है इसकी उत्पत्ति लैटिन भाषा के लेजिटिमस लेजिटिमस से हुई है और इसे आंग्ल भाषा में लॉफुल अर्थात वैधानिक कहा गया है। इसका अपना एक लंबा इतिहास रहा है। प्लेटो ने न्याय भावना के अंतर्गत इसका बीजारोपण किया था। अरस्तु ने कानून सम्मत शासन या संवैधानिक शासन के रूप में इसका चित्रण किया है। सिसरो ने लेजिटिमस शब्द का प्रयोग विधि द्वारा गठित शक्तियों के लिए किया है। आधुनिक युग में यह एक सार्वभौमिक धारणा के रूप में प्रचलित है और इसका पहली बार प्रतिपादन मैक्स वेबर ने किया है। इनके अनुसार औचित्यपूर्णता या वैधता विश्वास पर आधारित होती है। तो औचित्यपूर्ण वैधता का सामान्य अर्थ या सामान्य हम इसकी परिभाषा या, या इसका मतलब हम देखें तो औचित्यपूर्ण या वैधता में सहमति या स्वीकृति, विश्वास ये जुड़ा हुआ है। कोई भी सत्ता है या कोई भी कानून है उसका औचित्य या उसकी वैधता है, ये उसके साथ अभिन्न रूप से जुड़ी हुई होती है। इसकी परिभाषा देखते हैं। औचित्यपूर्णता या वैधता एक ऐसी स्थिति है जिसके अंतर्गत एक राजनीतिक व्यवस्था के सामान्य जन को यह विश्वास होता है कि सत्ताधारक की सत्ता और उसका प्रयोग सामान्य स्वीकृत नियमों और क्रियाविधियों पर आधारित है। यानी औचित्यपूर्णता या वैधता क्या है? एक, एक ऐसी स्थिति है जिसके अंतर्गत एक राजनीतिक व्यवस्था में जो सामान्य जन लोग हैं, जनता होती है, लोग होते हैं, उनको यह विश्वास होता है कि सत्ताधारक की जो सत्ता है, सत्ता में जो लोग हैं उनके पास जो सत्ता है और उसका जो प्रयोग कर रहे हैं वह किन्हीं सामान्य स्वीकृत, जो सभी के द्वारा स्वीकृत हैं, नियम है या क्रियाविधियां हैं, उनके ऊपर क्या है, आधारित है। और यही क्या है, औचित्यपूर्णता या वैधता है।
इसके बारे में विद्वान एस एम लिपसेट के ने बताया है कि औचित्यपूर्णता का अभिप्राय व्यवस्था की उस योग्यता और क्षमता से है जिसके द्वारा यह विश्वास उत्पन्न किया और स्थिर रखा जाता है कि वर्तमान राजनीतिक संस्थाएं समाज हेतु सर्वाधिक समुचित हैं। मतलब इसमें भी वही विश्वास की बात आ रही है कि औचित्यपूर्णता है वह व्यवस्था की उस योग्यता या क्षमता है, वह क्षमता या योग्यता है जिसके द्वारा यह लोगों में विश्वास उत्पन्न होता है, किया जाता है कि वर्तमान जो राजनीतिक संस्थाएं हैं वह समाज के लिए सर्वाधिक समुचित है। जीन ब्लोंडेल के अनुसार औचित्यपूर्णता का अभिप्राय वह सीमा है जिस सीमा तक लोग उस संगठन को, औचित्यपूर्णता का अभिप्राय वह सीमा है जिस जिस सीमा तक लोग उस संगठन को जिससे वह संबंधित है बिना पूछताछ के तथा स्वाभाविक रूप से में ही स्वीकार करते हैं। मतलब कि औचित्यपूर्णता है एक वह सीमा है जिसे लोग उस सीमा तक उस सीमा तक और उस संगठन को जिससे वे संबंधित है बिना किसी कोई इंक्वायरी के, पूछताछ के या स्वाभाविक रूप से स्वीकार कर लेते हैं। यही औचित्यपूर्णता है। इस प्रकार औचित्यपूर्णता का अर्थ उस सहमति या स्वीकृति से है जो लोगों द्वारा राजनीतिक व्यवस्था के संबंध में दी जाती है। यह सहमति या स्वीकृति किसी भी भय या प्रलोभन के आधार पर प्राप्त नहीं होनी चाहिए, अपितु यह लोगों के विश्वासों एवं मूल्यों पर आधारित उनकी एक ऐच्छिक स्वीकृति होनी चाहिए। तो इस प्रकार औचित्यपूर्णता या वैधता क्या है? यह एक ऐसी स्थिति है या एक यह सहमति लोगों की सहमति या स्वीकृति पर आधारित होती है और यह सहमति या स्वीकृति लोगों के द्वारा किसको दी जाती है? राजनीतिक व्यवस्था के को दी जाती है और यह किसी प्रलोभन या भय के आधार पर नहीं होनी चाहिए, आधारित नहीं होनी चाहिए, अपितु यह उनके लोगों के विश्वास और मूल्यों पर आधारित होनी चाहिए। औचित्यपूर्णता या वैधता की विशेषताएं। अब हम देखते हैं औचित्यपूर्णता या वैधता की विशेषताएं। इसमें एक विशेष विश्वास विकसित करने की व्यवस्था की क्षमता सम्मिलित है। यानी औचित्यपूर्णता या वैधता जो है इसमें लोगों में विश्वास विकसित करने की एक क्षमता सम्मिलित है व्यवस्था की। नेक्स्ट, इसके साथ प्रभावकता की धारणा संबंध है या जुड़ी हुई है। ये औचित्यपूर्णता या प्रभाव वैधता है उसके साथ एक प्रभावकता की धारणा भी जुड़ी हुई है। यानी किसी व्यवस्था या व्यवस्था में या व्यवस्था का लोगों के ऊपर प्रभाव यदि सही है, अधिक है, अच्छा प्रभाव है तो उसकी वैधता को मजबूती मिलती है।
नेक्स्ट, किसी व्यवस्था का औचित्य संबंधित लोगों के मूल्यों पर निर्भर करता है। किसी भी जो व्यवस्था है उसका जो औचित्य है वहाँ के लोगों के जो मूल्य हैं उन पर निर्भर करता है। वैधता शक्ति को सत्ता में परिवर्तित करने का एक गुण है, महत्वपूर्ण गुण है ये। वैधता जो होती है, औचित्यपूर्णता जो होती है, वह शक्ति को किसमें परिवर्तित करती है? सत्ता में परिवर्तित कर देती है। यानी कि किसी व्यक्ति के पास शक्ति है, किसी व्यक्ति के पास क्या है? शक्ति है, और जब उस शक्ति के साथ वैधता जुड़ जाती है तो वह क्या बन जाती है? सत्ता बन जाती है। क्या बन जाती है? सत्ता बन जाती है। मान लो एक बहुत ही प्रभावशाली व्यक्ति है जिसके, जिसके अनेक लोग, जिससे बहुत सारे लोग प्रभावित हैं, उसके पास शक्ति है एक तरीके से, लेकिन वह सत्ताधारी नहीं कहलाएगा। जब उसकी शक्ति को लोग वैधता प्रदान कर देंगे तो वह क्या बन जाएगा? सत्ताधारी बन जाएगा, सत्ता बन जाएगा, सत्ता में परिवर्तित हो जाएगा। नेक्स्ट है, वैधता विशाल सामाजिक स्वीकृति पर आधारित होती है। तो ये औचित्यपूर्णता या वैधता की विशेषताएं हैं। औचित्यपूर्णता या वैधता का संकट, वैधता का संकट कहा जाता है ना। वैधता जब सत्ता या राजनीतिक व्यवस्था या सत्ता वैधता खो देती है तो फिर एक विकट समस्या, एक संकट उत्पन्न हो जाता है। इसका आशय है कि व्यवहारिक रूप में अनेक बार व्यवस्था की वैधता के लिए संकट की स्थिति उत्पन्न हो जाती है, क्योंकि राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक परिस्थितियों में निरंतर परिवर्तन होते परिवर्तन होते रहते हैं, निश्चित रूप से होते रहते हैं। और यदि राजनीतिक व्यवस्था अपने आप को इन परिवर्तनों के अनुरूप बना लेती है तब तो उसकी वैधता बनी रहती है, लेकिन यदि राजनीतिक व्यवस्था अपने आप को इन परिवर्तित परिस्थितियों के अनुरूप नहीं ढाल पाती है तब उसकी वैधता को आघात या नुकसान पहुंचता है। इसी प्रकार सत्ताधारकों के उद्देश्य भी परिवर्तित होते रहते हैं। जब सत्ताधारक वर्ग व्यापक जनहितों को छोड़कर संकुचित हितों को साधने में लग जाते हैं तो भी राजनीतिक व्यवस्था को धक्का या आघात या नुकसान पहुंचता है और वैधता का संकट खड़ा होने की संभावना बन जाती है। तो इस प्रकार वैधता का संकट क्यों होता है कि जब कोई भी राजनीतिक व्यवस्था जब आ, समाज में जो समय के अनुसार परिवर्तन होते रहते हैं, राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक इत्यादि परिवर्तन जो होते रहते हैं, यदि उनके अनुरूप वो नहीं डाल पाती है तो दिक्कत आती है। या जो सत्ता में बैठे हुए जो सत्ताधारी होते हैं उनके उद्देश्य यदि संकुचित हितों को ही साधने में होते हैं व्यापक जनहितों को छोड़कर, तो भी वैधता का संकट उत्पन्न होने की स्थिति बनी बन जाती है। औचित्यपूर्णता या वैधता के संकट के लिए जो कारण है, उत्तरदायी कारण है, वे कौन सी हैं? नवीन अवस्थाएं, प्रमुख परंपरागत संस्थाओं या समूहों के अस्तित्व का संकट, नवीन समूहों के राजनीति में प्रवेश से उत्पन्न समस्या, व्यवस्था के प्रति अत्यधिक आशाएं या आकांक्षाएं, प्रभावकता का अभाव, ये सभी वैधता के संकट के लिए उत्तरदायी होते हैं। औचित्यपूर्णता या वैधता को कैसे प्राप्त किया जाए और स्थिर कैसे रखा जा सकता है? तो नवीन परिस्थितियों के अनुसार राजनीतिक व्यवस्था में परिवर्तन होता रहना चाहिए, परंपराओं की रक्षा की जानी चाहिए, वैधानिक व्यवस्था की रक्षा होनी चाहिए, व्यक्तिगत चमत्कारिक गुणों के द्वारा भी यह किया जा सकता है, प्रभावकता के द्वारा यह हो सकता है, जनता या लोगों अधीनस्थों के ऊपर अपना प्रभाव बढ़ाकर, लोकतांत्रिक ढांचे में राजनीतिक संस्थाओं को सशस्त्र सेनाओं से पृथक रखकर भी हम उचित वैधता को बनाए रख सकते हैं। तो ये विभिन्न उपाय है जिनके द्वारा वैधता को स्थिर रखा जा सकता है या उसको प्राप्त किया जा सकता है। तो इस लेक्चर में हमने औचित्यपूर्णता या वैधता के बारे में जाना है। निश्चित रूप से आपको ये जो ये लेक्चर वीडियो है आपको पसंद आया होगा और आपको आपके जो बीए पार्ट प्रथम वर्ष में जो पाठ्यक्रम है उसमें आपको बहुत ही आसानी होगी। धन्यवाद।